घर बनाने से पहले हम सोचते थे कि जब मटेरियल के रेट कम हो जाएंगे तब जाकर हम हमारे घर का काम शुरू कर देंगे। कुछ साल पहले की बात है कि 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाने में आपको लगभग 12 से 13 लाख रुपए का खर्च आता था, यानी कि इस कीमत में आपका घर फिनिश के साथ बन जाता था। पर आज ऐसी परिस्थिति नहीं है। मटेरियल और लेबर के रेट दोनों बढ़ चुके हैं, यानी जैसे जैसे टाइम बीत रहा है घर बनाने की लागत बढ़ती जा रही है। तो घर बनाने का सही टाइम तभी होता है जब आपका प्रॉपर प्लानिंग हो जाता है पैसों का, तब जाकर आपको घर का काम शुरू कर देना चाहिए। तो इसलिए आपको यह जान लेना ज़रूरी होता है कि कोई भी घर आप बनवाने वाले हैं उसका अप्रॉक्सीमेटली कितना खर्च होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि 2023 में आपको घर बनाने में आखिर कितना खर्च आ सकता है। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अपना घर बनवाने जा रहे हैं तो Novus Civil की तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपका घर 1000 स्क्वायर फीट से कम या ज़्यादा हो तो आप आसानी से जान सकते हो कि आपको घर बनाने के लिए कितना खर्च आएगा। तो इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हम यह जानते हैं कि जिस घर के कॉस्ट के बारे में हम जानने वाले हैं, आखिर उस घर में कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूड होंगी। सबसे पहली चीज़, घर जो है वह आरसीसी स्ट्रक्चर फ्रेम में बनाया जाएगा, यानी कि घर के लिए कॉलम, बीम और स्लैब का इस्तेमाल किया जाएगा। और अगर हम दीवारों की बात करें तो दीवारों की मोटाई 9 इंच और 4 इंच होगी और जो आपका फाउंडेशन होगा वह 5 फीट गहरा होगा। इस घर के कॉस्ट में हमने plumbing cost, tiling cost, painting cost, door window ऐसी सभी चीज़ों को इंक्लूड किया है और कुछ चीज़ों को यहाँ पर ऐड नहीं किया गया, जैसे कि प्लॉट का कॉस्ट, बोरिंग, कंपाउंड वॉल या फिर आपके घर का फर्नीचर, ऐसी चीज़ों को यहाँ पर ऐड नहीं किया गया है। अब घर बनाने का जो कॉस्ट होता है वह मेनली दो चीज़ों पर निर्भर करता है। एक होता है आपका मटेरियल कॉस्ट, दूसरा होता है आपका labor cost. लगभग 70% खर्च मटेरियल कॉस्ट पर चला जाता है। अब हम जानते हैं मटेरियल कॉस्ट के बारे में। अगर आप 1000 स्क्वायर फीट का घर बना रहे हैं तो आपको लगभग 500 बैग सीमेंट लगेगी। अब हम मानकर चले कि एक सीमेंट बैग अगर 400 रुपये का पड़ रहा है तो 500 बैग सीमेंट का रेट आपको 2 लाख रुपए पड़ेगा सीमेंट खर्च में। अब बात करते हैं स्टील की। 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाने के लिए लगभग आपको 3500 केजी तक स्टील लगने वाला होता है। और अगर हम मानकर चले कि मार्केट में जो स्टील मिल रहा है उसका रेट 70 रुपये किलो है, तो 3500 किलो का रेट 2,45,000 रुपये का स्टील कॉस्ट आ जाता है आपका। और अब हम यहाँ नेक्स्ट मटेरियल की बात करें तो वह है सैंड। सैंड का जो रेट है मार्केट में अलग-अलग जगह अलग-अलग रेट है। तो अगर आप 1000 स्क्वायर फीट प्लॉट का घर बनवा रहे हैं तो आपको लगभग 2000 से 2100 फीट तक सैंड लगने वाला है। अगर सैंड का रेट मार्केट में 80 रुपये है तो इसका खर्च 1,68,000 आ जाता है। और अगर गिट्टी की बात करें तो वह 1300 CFT लगेगी, जिसका रेट 80 के ही हिसाब से मैंने लगाया है, वह आपको 1,04,000 का कॉस्ट आ जाएगा गिट्टी का।
नेक्स्ट मटेरियल की बात करें तो जो कि है ब्रिक्स। तो अगर आप 1000 स्क्वायर फीट का घर बनवाने की बात करें तो जिसमें दीवार की मोटाई 9 इंच है तो आपके पच्चीस हज़ार ब्रिक्स लगेंगे। तो आपको एक ईंट अगर आठ रुपये की पड़ती है तो पच्चीस हज़ार ईंटों का रेट लगभग दो लाख रुपए कॉस्ट आ जाता है। अब आते हैं प्लम्बिंग के तरफ। तो एक हज़ार स्क्वायर फीट का घर बनाने के लिए आपको जो प्लम्बिंग का कॉस्ट आता है वह आता है अस्सी हज़ार रुपये तक, जिसमें आपके प्लम्बिंग के पाइप लगते हैं या फिर घर के ऊपर जो ओवरहेड वाटर टैंक लगता है या फिर सेप्टिक टैंक हो या फिर आपके घर के सभी नल हो और सैनिटरी फिटिंग, इन सभी चीज़ों को ऐड किया गया है। नेक्स्ट अगर हम टाइल की बात करते हैं तो इसका कॉस्ट डिपेंड करता है कि कौन सी टाइप की या फिर कौन सी कंपनी की टाइल आप लगाते हो। तो अप्रॉक्सीमेटली आपको 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाने में 80 से नब्बे हज़ार रुपये का कॉस्ट आ जाता है टाइल में। अब नेक्स्ट आइटम की बात करें जो कि है ग्रेनाइट। ग्रेनाइट का कॉस्ट मेनली दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला कि कितने रेट का आप ग्रेनाइट आपने सेलेक्ट किया है और दूसरी चीज़ कितनी क्वांटिटी में आपने अपने घर में ग्रेनाइट को लगवाया है। यानी कि कुछ लोग सिर्फ किचन काउंटर में ही ग्रेनाइट लगवाते हैं तो कुछ लोग अपने डोर फ्रेम में, विंडो फ्रेम में और पार्किंग में भी लगवाते हैं। इसी वजह से ग्रेनाइट का कॉस्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो ऐसे कंडीशन में अगर आपने 100 से लेकर 120 स्क्वायर फीट तक का ग्रेनाइट पसंद किया है तो आपको पचास हज़ार से लेकर साठ हज़ार रुपये तक का खर्च आ सकता है। अब हम बात करते हैं जो कि है इलेक्ट्रिक वर्क। इलेक्ट्रिक वर्क में जो आपका मटेरियल लगेगा वह लगभग आपको 80 से नब्बे हज़ार रुपये तक का कॉस्ट लग सकता है। और अगर आपकी स्टैंडर्ड साइज खिड़कियां हैं तो वहां पर अगर आप एल्युमिनियम पैनलिंग का विंडो लगाते हैं तो आपको पैंसठ से पचहत्तर हज़ार तक का खर्च आ सकता है। और रही बात आपकी डोर की, तो वो आपका नब्बे हज़ार से लेकर एक लाख रुपए तक का आ सकता है। अब यह चीज़ें आपकी डिपेंड होंगी कि आपके घर में कितने डोर्स हैं और कौन से टाइप के डोर आपने चॉइस किया है इन चीज़ों के ऊपर। और अगर आप अच्छे क्वालिटी का पेंट अपने घर में लगा रहे हैं तो सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये तक का खर्च आ सकता है आपके एक हज़ार स्क्वायर फीट का घर पेंट करवाने में। इसके अलावा और भी बहुत से आइटम होते हैं आपके घर में, जैसे एसएस की रेलिंग, आपको विंडो ग्रिल की कॉस्ट, सॉइल फिलिंग, एग्जावेशन, ऐसे बहुत सारे आइटम ऐड करने पड़ते हैं आपकी मटेरियल कॉस्ट में। यहाँ पर हमने मेन मेन आइटम को ही कवर किया है और यहाँ पर जो हमने मटेरियल का रेट देखा है वह एक टेंटेटिव आइडिया लेने के लिए है। एक्चुअल में जो कॉस्ट है वह डिपेंड करता है आपके प्लान किस तरीके से है, क्वांटिटी कितनी है मटेरियल की। यहाँ पर हमने मेन मेन आइटम को कवर कर लिया है और यहाँ पर जो हमने मटेरियल का रेट देखा है वह एक टेंटेटिव आइडिया आने के लिए है। एक्चुअल में कॉस्ट है वह डिपेंड करती है आपके प्लान किस तरीके से हैं, क्वांटिटी कितनी है मटेरियल की, उसके बाद में रेट किस तरह से है, लोकेशन क्या है, ऐसे बहुत सी सारी चीज़ों पर। जैसा कि हमने पहले भी देखा है कि 70% खर्च आपके मटेरियल कॉस्ट पर आता है। तो अगर मान कर चले कि 1000 स्क्वायर फीट प्लाट पर आपको घर बनाना है तो मटेरियल कॉस्ट के लिए आपको इस साल में 13 से लेकर 14 लाख रुपए तक का खर्च आ सकता है मटेरियल कॉस्ट में। जहां तक बात आती है labor cost की, तो 220 रुपये से 230 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको labor cost लग सकता है, जिसमें आपका shuttering work, brick work, slab casting यह सब चीज़ें इंक्लूड है। यानी कि 2,20,000 तक खर्चा आ सकता है यह सब कार्य कराने में। अब बात करें अगर टाइल वर्क की, तो 1000 स्क्वायर फीट के लिए आपको 50 से 60 हज़ार का खर्च आ सकता है labor cost में। यहाँ पर टाइलिंग वर्क और ग्रेनाइट वर्क दोनों को इंक्लूड किया गया है। और अगर यहाँ पर प्लम्बिंग कॉस्ट के बारे में बात करें तो आपको प्लम्बिंग के लिए 15 से 25 हज़ार का खर्च आ सकता है। जैसा कि हमने देखा है 30% का खर्च आपका labor cost में आ जाता है, जिसमें कि आपके पूरे घर का लेबरिंग कॉस्ट को ऐड किया जाता है। तो अगर हमारा 30% labor cost में खर्च हो जाता है तो लगभग 5 से 5,50,000 तक का खर्च आपका labor cost में आ जाता है। तो कुल मिलाकर देखें हम तो 2023 में आपको 1650 से लेकर 1750 रुपये पर स्क्वायर फीट का कॉस्ट आ सकता है 1000 स्क्वायर फीट का घर बनवाने में। यह जो हमने कॉस्ट निकाला है उससे भी ज़्यादा खर्च आ सकता है। यह चीज़ मेनली डिपेंड करती है कि कौन से टाइप का आप घर बनवा रहे हैं, यहाँ पर लेबर की क्या रेट है या फिर मटेरियल का क्या रेट है, इन सब पर डिपेंड करेगा। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आप घर का कॉस्टिंग निकालते हैं अप्रॉक्सीमेटली, तो उसके बाद भी आपको कुछ पैसों का इंतजाम करके रखना चाहिए, जिससे आगे चलकर मटेरियल के रेट बढ़ जाने पर या कुछ ऐसे खर्च हो जाने पर भी घर का काम ना रुके। तो इसके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसों का बंदोबस्त ज़रूर कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप नया घर बना रहे हैं तो Novus civil की तरफ से फिर से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।